foodie parivaar में आज हम बनाएँगे बहुत ही स्वादिष्ट sweet corn यानी कि makaikahalwa. इसका बहुत ही creamy टेस्ट होता है। जब आप इसे गर्मा गर्म खाएँगे तो ये जैसे मुंह में पिघल जाएगा। और इसे बनाने के लिए बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स भी नहीं चाहिए। तो देर किस बात की, चलिए बनाते हैं sweet corn halwa. सबसे पहले आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से makai ke dane या sweet corn ले ले और इसे mixer में दरदरा होने तक पीस लेंगे कुछ इस तरह। अब एक kadhai में हम डालेंगे एक चौथाई कप ghee और जब ghee गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे दरदरे पिसे हुए sweet corn. हमने यहाँ पर दो कप पिसे हुए corn लिए हैं। अब इनको ghee में अच्छे से सेक लेंगे। इसे आप धीमी आंच पे चलाते हुए सेकें ताकि ये नीचे लगे ना। आप देख सकते हैं कि corn कितना creamy हो गया है। Sweet corn के सिकने की बहुत ही मज़ेदार और मीठी खुशबू आ रही है। ऐसी और स्वादिष्ट और दिलचस्प रेसिपीज़ के लिए foodie parivaar को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबा दें ताकि आपको सारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए। आप देख सकते हैं कि अब corn में से ghee छूटने लगा है। तो अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप दूध और इसे अच्छे से मिला देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे आधा कप मिल्क पाउडर और उसे भी अच्छे से मिला देंगे ताकि कोई लम्स ना रहे। corn और दूध को थोड़ी देर के लिए पकने देंगे जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता। अब इसमें डालेंगे थोड़ा केसर जिसको हमने पहले से ही दूध में भिगो के रखा था। सारी चीज़ों को थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। जब corn और दूध का मिश्रण इतना गाढ़ा हो जाए तब हम इसमें एक टेबलस्पून ghee डालेंगे ऊपर से और इसे मिला देंगे। जब दूध पूरी तरह पक जाए और गाढ़ा हो जाए तब हम इसमें एक तिहाई कप चीनी मिला देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि चीनी पक जाए। Sweet corn halwa बिल्कुल तैयार है। इसे गर्मा-गर्म परोसे और हलवे के मज़े लीजिए। आखिर में पिस्ता की कतरन से गार्निश करेंगे। video पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर देना।